हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, gobhi ke kofte या सब्जी तो आपने बहुत तरह के बनाकर खाए होंगे, एक बार इस तरीके से बनाकर खाइए, बहुत पसंद आएगा। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे फ्रेश गोभी ले लिया है। गोभी को छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेते हैं। कट करके इस तरह से हमने धोकर साफ कर लिया है, आप देख पा रहे हैं। एक मिक्सर जार लेंगे। मिक्सर जार में कुछ मसाला डालेंगे। आधी इंच दालचीनी, एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, दो लौंग और एक तेज़पत्ता जिसे हमने तोड़ लिया है, और आधी चम्मच काली मिर्च और आधी चम्मच जीरा और दो से तीन हरी मिर्च और अदरक लहसुन इस तरह से, और दो मीडियम साइज के प्याज को इस तरह से रफली चॉप कर लिया है और बारीक इसे पीस कर दरदरा सा रेडी कर लिया है। दो चम्मच हमने मिक्सर जार में ही छोड़ दिया है। इसी में गोभी डालकर हल्का सा दरदरा पीस लेंगे। थोड़ा थोड़ा डालकर दरदरा सा पेस्ट बना लेंगे। इस तरह से आप देख पा रहे हैं। साथ ही एक टमाटर ले लिया हमने, टमाटर को भी पेस्ट बना लेंगे। गोभी को मैंने पीस कर जो लिया है ना, अब इसमें मसाला ऐड कर देंगे। आधी चम्मच मिर्च पाउडर, आधी चम्मच नमक और आधी चम्मच हल्दी और आधी चम्मच जीरा, काली मिर्च पाउडर और थोड़ा सा धनिया और एक चम्मच अजवाइन लेंगे। इसे हाथों पर इस तरह से क्रश करके डालें और साथ ही बाइंडिंग के लिए तीन चम्मच बेसन लेंगे और सबको डालकर बढ़िया से इस तरह से मिक्स कर देते हैं। आप देख पा रहे हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को एंड तक देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। तो इस तरह से चम्मच के मदद से इस तरह से हमने बढ़िया से मिक्स कर लिया है। आप देख पा रहे हैं काफ़ी अच्छी तरीके से मिक्स हो गया है। अब इस तरह से आप हाथों पर एक लोई लेंगे। इस तरह से आप देख पा रहे हैं। इस तरह से हाथों से चिकना करते हुए गोल करके इस तरह से दबा लीजिए, या तो आप चाहे तो कोफ्ता के शेप भी दे सकते हैं। इसी तरीके से सारे टिक्की को, गोभी को हम बना के रेडी कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, बना के हमने रेडी कर लिया है। तो चलिए अब हम गैस की तरफ चलते हैं। पैन में मैंने यहाँ पे दो चम्मच तेल ले लिया है। ये सरसों का तेल है। तेल को बढ़िया से गर्म कर लेते हैं। तेल जो बढ़िया से गर्म हो जाए तो इस तरह से टिक्की एक एक करके डाल देते हैं। आप देख पा रहे हैं मीडियम टू हाई फ्लेम पर टिक्की को डालकर तल लेते हैं। तो फ्रेंड्स, एक बार आपको मैं याद दिला दूं, अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ अभी से ही लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। इस तरह से करेंगे तो पूरा चारों तरफ से क्रिस्पी होगा और अंदर तक बढ़िया से पकेगा। इस तरह से देखिए फ्रेंड्स, अच्छी तरीके से फ्राई हो गया है। तो एक एक करके जो फ्राई हो रहा है उसे अब हम एक एक किनारे करते हुए निकाल लेंगे। तो सारे फ्राई होके रेडी हो चुका है। तो इसी तरीके से बाहर निकाल लेते हैं। अब देख पा रहे हैं कितना टेम्पटिंग लग रहा है। तो चलिए अब हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। इसी पैन में जो हमने प्याज मसाला का दरदरा सा पेस्ट बनाया था इसे डाल लेंगे तेल में और बढ़िया से तेल के साथ इस तरह से मिक्स कर लेते हैं।
मिक्स करते हुए मीडियम फ्लेम पर तीन से चार मिनट तक पका लीजिए मसाले को, ताकि कच्चा फ्लेवर जो भी मसाला को हो सब निकल जाए। तो तीन से चार मिनट तक मसाले को हमने पका लिया है। तो साथ ही टमाटर का पेस्ट ऐड कर देंगे। इसे भी साथ में बढ़िया से मिक्स कर लेते हैं और थोड़ा देर इसे भी मिक्स करते हुए भून लेंगे। एक मिनट जब भुने हुए हो जाए तो साथ ही मसाला ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच कश्मीरी मिर्च लिया है, आधी चम्मच हल्दी पाउडर और आधी चम्मच जीरा पाउडर और आधी चम्मच धनिया पाउडर और स्वाद के अनुसार से नमक एक चम्मच और सबको डालकर बढ़िया से इस तरह से मसाले के साथ मिक्स कर लीजिए। ध्यान रहे गैस का फ्लेम यहाँ पे लो ही रखिएगा और मसाले के साथ तीन से चार मिनट तक फिर से बढ़िया से मसाले को भून लीजिए। जब तक कि मसाले से तेल अलग ना हो जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, मसाले से तेल काफ़ी अच्छे तरीके से अलग हो गया है, मसाला काफ़ी हद तक भून गया है। तो साथ ही हम एक कप पानी ऐड करेंगे। ध्यान रहे फ्रेंड्स, ग्रेवी के हिसाब से थोड़ा सा पानी यहाँ पे ज़्यादा ही ऐड करें। इस रेसिपी में ग्रेवी काफ़ी अच्छी तरीके से गोभी पानी पीता है, इस इसलिए पानी थोड़ा ज़्यादा ही डालिएगा। डालकर बढ़िया से हाई फ्लेम पर उबाल आने दीजिए। तो देखिए उबाल आ चुका है। तो साथ ही अब हम इसे टिक्की डाल देंगे जो हमने गोभी को फ्राई करके लिया था, और ढककर दो मिनट तक इसे भी साथ में पका लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, दो मिनट हमने पका लिया है। तो साथ ही अब हम धनिया पत्ता ऐड कर देंगे। पत्ता ऐड करके इसके बाद गैस का फ्लेम बंद कर दीजिए और ढककर तो कुछ देर इसी तरह छोड़ दीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स, सब्जी फाइनली हमारा बन के रेडी हो चुका है। अब देख पा रहे हैं कितना टेस्टी और कितना टेम्पटिंग लग रहा है। आज की रेसिपी मैंने एकदम सिंपल और आसान तरीके से बताया है। उम्मीद है कि आपको पसंद आए। दिखने में जितना टेम्पटिंग लग रहा लग रहा है उतना ही खाने में भी टेस्टी होता है। यकीन मानिए फ्रेंड्स, एक बार ट्राई करेंगे तो गोभी की सब्ज़ी आप बार बार इसी तरीके से बनाकर खाएंगे। तो हम बनाते हैं तो गोभी को घिसना पड़ता है। इस रेसिपी में आपको गोभी को घिसना भी नहीं पड़ेगा, एकदम सिंपल और आसान तरीके से हमने बताया है। तो देखिए फ्रेंड्स, कट करके भी दिखाते हैं इस तरह से। देखिए कितना सॉफ्ट बना है, मुंह में जाते ही घुल जाए, इतना टेस्टी gobhi ki sabji बनके रेडी हुआ है। तो तो उम्मीद करती हूँ आज की रेसिपी आपको पसंद आया हो। पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आज की रेसिपी आपको कैसा लगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के take care, thank you, bye.